हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग? आ, चलो इस वीडियो में हम लोग इस पेपर को सॉल्व कर लेते हैं। चूँकि पिछले वीडियो में आ, क्या हुआ था कि मैं ये वीडियो शूट कर रहा था और केवल यहाँ पे सात क्वेश्चन को सॉल्व किया था। आ, तब तक आ, क्या होता कि आ, कैमरा बंद हो गया था, इसीलिए वो वीडियो पूरा आ, नहीं हो पाया। तो इस वीडियो में ये पेपर है, इसको पूरा सॉल्व करने वाला हूँ। आप लोग का इस साल का पेपर बिल्कुल ऐसा ही आने वाला है, आप लोग देख सकते हो काफ़ी इसमें मस्त मस्त एकदम क्वेश्चन है। चलो एक एक क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। आ, बाकी अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती है। देखो, सबसे पहले आप सब लोग जानते हो कि आप लोग का जो बीस मार्क का शुरू में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा उसका आंसर ओएमआर सीट पे भरना होगा। तो यहाँ मैं ये जो शुरू का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इनको ओएमआर सीट पे बार बार एक एक भर कर नहीं दिखाऊंगा, मैं केवल सॉल्व कर देता हूँ, क्योंकि मैं मैं कई वीडियो में बता चुका हूँ कि इसको ओएमआर सीट में कैसे भरना है पूरा का पूरा, ठीक है। आ, नहीं तो ज़्यादा टाइम लगेगा। और आप सब लोग जानते हो कि आप लोग का पेपर तीन घंटे पंद्रह मिनट का है, जिसमें पंद्रह मिनट ये पेपर पढ़ने को आपको मिलेगा, ठीक है, और एक घंटे आपको ऑब्जेक्टिव को सॉल्व करने का मिलेगा और दो घंटे जो सब्जेक्टिव प्रश्न है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव के अलावा जो प्रश्न है उनको सॉल्व करने का मिलेगा, ठीक। अब आपका मन ऑब्जेक्टिव में आप एक घंटा न लगाकर आधे घंटे में इसको सॉल्व कर कर और इसका टाइम बचाकर सब्जेक्टिव प्रश्नों को सॉल्व करने में अपना टाइम लगा दो। यहाँ पे साफ साफ ये चीज़ें मेंशन है। और ओएमआर सीट पे आप लोग को आ, हमेशा ये ध्यान देना है कि आ, बाल जो बाल पेन है काला और नीला ही उपयोग करना है। जैसा ये मैं, मैं रेड का यूज कर रहा हूँ तो आपको रेड नहीं यूज करना है, आपको नॉर्मल पेन और ना ही जेल जेल पेन भी नहीं यूज करना है, आपको नॉर्मल पेन यूज करना है, ठीक है। चलो आ, आशा करता हूँ आपको सारी जानकारी मालूम हो गई होगी। ज़्यादा हम लोग बकवास नहीं करते हैं, सीधे क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। यहाँ से देखो, सबसे पहले मैं यहाँ से सॉल्व करना चालू करता हूँ। यहाँ से आप लोग देख सकते हो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है। सबसे पहला क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हो शुरू में उपखंड क के अंतर्गत खंड अ में बीस अंक बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, उसमें उपखंड क ख ग होगा। क में आप लोग के फिजिक्स से और ख में आप लोग के केमिस्ट्री वाले पार्ट से और हाँ ग वाले पार्ट में आप लोग के बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान वाले पार्ट से प्रश्न होंगे। तो चलो देख लेते हैं एक एक कर कर। देखो यहाँ सबसे पहला जो प्रश्न है आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे कि एक गोलीय दर्पण, और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों में शेयर भी कर देना, क्योंकि पिछली वीडियो जो मैं बनाया था उस पर लगभग चालीस से पचास हज़ार लड़के उसको देख चुके हैं और केवल उसमें सात क्वेश्चन कराया हुआ है। तो इसमें तो मैं पूरा सॉल्व कराने वाला हूँ, तो आप सारे दोस्तों को शेयर कर देना कि जो पीछे देखे हैं वो भी देख ले। आगे के क्वेश्चन देखो, यहाँ मैं यहाँ तक कराया था लेकिन शुरू से फिर एक बार करा देता हूँ। चलो, एक गोलीय दर्पण की फोकस दूरी हमें दिया है एफ और वक्रता त्रिज्या आर दिया है, और इसमें हमें संबंध पूछ रहा है कि एक गोलीय दर्पण की फोकस दूरी एफ और वक्रता त्रिज्या आर में क्या संबंध होता है। आपने पढ़ा होगा सिंपल सा फार्मूला कि जो दर्पण की वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी एफ होती है वो वक्रता त्रिज्या जो होती है उसकी आधी होती है। सिंपल, ये आपने रिलेशन पढ़ा होगा, ये फार्मूला पढ़ा होगा कि F equal to R by two, ठीक है। तो यहाँ से आप, यहाँ से अगर हम देखें तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू एफ हो जाएगा, क्योंकि ये दो इधर आएगा तो गुणा हो जाएगा, यानी two F equal to R हो जाएगा। तो ये रिलेशन आपको इन दोनों में से कहीं रिलेशन दिख रहा है इसमें ऑप्शन में two F equal to R, देखो ये two F equal to R, ये मतलब फर्स्ट ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्लियर। तो ये आप लोग का आ, पहला प्रश्न हो गया। चलो सेकंड प्रश्न देख लेते हैं। सेकंड प्रश्न क्या है, कि सेकंड प्रश्न है, दूर दृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब बनता है। ओके, जो दूर दृष्टि दोष हो जाता है किसी व्यक्ति में, उसमें जो प्रतिबिंब बनता है वो कहाँ बनता है? रेटिना पे बनता है या नेत्र लेंस पे बनता है या रेटिना के पीछे बनता है या रेटिना के आगे बनता है? सिंपल सा इसका आंसर है कि अगर किसी व्यक्ति को दूर दृष्टि दोष हो जाए तो उसका जो प्रतिबिंब बनेगा रेटिना के पीछे बनेगा, ठीक है। ये आँख होती है तो यहाँ रेटिना है तो रेटिना के पीछे बनेगा, ठीक है। और आ, आ, रेटिना के आगे कब बनेगा? जब निकट दृष्टि दोष उत्पन्न हो जाती है, तो सिंपल, ठीक। चलो अगला थर्ड नंबर प्रश्न देख लेते हैं हम लोग। थर्ड नंबर प्रश्न क्या है कि जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत है। ओके, हमें जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत बताना है। सब लोग जानते हो यार कि कोयला, ये पेट्रोलियम जो पदार्थ हैं ये सब जीवाश्म ऊर्जा के स्रोत हैं, यानी जीवाश्म से बने हुए हैं। कई सालों बाद ये मतलब इनका ज़मीन में निर्माण होता है। तो सौर ऊर्जा नहीं, पवन ऊर्जा नहीं, ऊर्जा विद्युत ऊर्जा नहीं, कोयला, कोयला या फिर पेट्रोलियम भी यहाँ रहे तो सही हो जाएगा यही, ठीक। चलो तो जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत है तो ये डी वाला ऑप्शन सही है, कोयला। आग, अगला हम लोग प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप फोर्थ नंबर देख सकते हो कि निम्न परिपथ ए बी बिंदुओं के बीच तुल्य प्रतिरोध। देखो यह तुल्य प्रतिरोध का काफ़ी लड़के मतलब नहीं समझते। तुल्य प्रतिरोध मीन्स कुल प्रतिरोध, ठीक है, कुल प्रतिरोध, क्लियर है। तो चलो तो हमें क्या ज्ञात करना है कि ये जो ए बी बिंदु है इसके बीच कुल कितना प्रतिरोध है, हमें ये ज्ञात करना है। तो देखो ए से मान लो ये धारा प्रवाहित हो रही है, यहाँ से आकर देखो दो भागों में बढ़ जा रही है, तो ऐसी ये धारा दो भागों में बंटने का मतलब ये कि ये दोनों हम लोग के किस क्रम में हो गए, ये दोनों हम लोग के समांतर क्रम में हो गए, ठीक है। तो जब इन दोनों को ऐड कर देंगे तो एक सीधी रेखा बन जाएगी, और फिर यहाँ एक इन दोनों को ऐड कर कर मान लो यहाँ आ गया, और ये और ये तब श्रेणी क्रम में हो जाएंगे। तो चलो इनको पहले समांतर क्रम में हम लोग फार्मूले के अनुसार इनको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, और फिर जो आएगा उसको और इसको हम लोग श्रेणी क्रम में सॉल्व कर लेंगे। तो इसको इसको आप जोड़ेंगे तो क्या होगा, one by R equal to, आप जानते हो कि हाँ समांतर क्रम का formula one by R equal to one by R one plus one by R two plus one by R three dot dot one by R N होता है, मतलब जितना प्रतिरोध होता है उतना लेते हैं। तो यह दो है तो दो ले लेंगे, तो वन बट्टा में आर वन, तो आर वन का मान एक ओम है, प्लस वन बटे में are to, are to का मान भी यहाँ एक ओम है, ठीक। अब चलो यहाँ से one by R R equal to क्या हो जाएगा, ये जुटेगा तो आप लोग का देखो आ, ऊपर का जुट जाएगा और नीचे कुछ नहीं है तो वही एक हो जाएगा, यानी जुड़ेगा तो दो बटे एक हो जाएगा। तो यहाँ से देखो ये पलटेगा तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक बटा दो हो जाएगा, ठीक, क्योंकि हमें आर का मान ज्ञात करना है, न कि वन बटे आर का, ये तो फार्मूले के अनुसार होता है। तो हम लोग का R equal to one by two हो गया, यानी यहाँ से आर इक्वल टू हम लोग का वन बाई टू यानी जीरो पॉइंट फाइव ओम, यानी हमने इन इन दोनों को, ये दोनों एक एक ओम को प्रतिरोध को हमने समांतर क्रम के अनुसार ऐड कर लिया तो ये जीरो पॉइंट फाइव ओम के बराबर आ गया। यानी अब ये हम लोग का ये जुट गया, ये सीधा हो गया, और यहाँ हम लोग का एक प्रतिरोध जीरो पॉइंट फाइव ओम का हो गया। अब इसी तार में ये आगे चलकर यहाँ एक जीरो पॉइंट फाइव ओम का प्रतिरोध जुड़ा है, तो zero point five zero point five दोनों किस क्रम में, श्रेणी क्रम में हो जाएंगे। तो ये दोनों मिलकर श्रेणी क्रम का फार्मूला आप लगाओगे कि R one plus R two, तो उसके अनुसार zero point five zero point five यानी एक ओम हो जाएगा दोनों मिलकर, तो ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्लियर है।
चलो चौथा प्रश्न भी आप लोग को क्लियर। पांचवा प्रश्न देख लेते हैं। पांचवा प्रश्न क्या है, थ्योरी बेस्ड प्रश्न है कि एक अश्व शक्ति बराबर है, एक अश्व शक्ति बराबर कितना होता है, हमें वाट में सारा आंसर मतलब ऑप्शन दिया है। तो एक अश्व शक्ति बराबर हमें दिया कि 436 वाट होता है, 736 वाट होता है, या 746 वाट होता है, या 726 वाट होता है। काफ़ी मस्त क्वेश्चन है, ऑप्शन काफ़ी टफ दिया है, लेकिन सब लोग जानते हो यार एक अश्व शक्ति बराबर 746 वाट होता है। ये जो सी वाला ऑप्शन है पांचवा का, ये आप लोग का बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। ओ एम आर शीट में आप लोग को सी वाला जो ऑप्शन है उसको ऐसे भर देना है। चलो पांचवा प्रश्न हो गया। छः नंबर इधर प्रश्न देख लेते हैं। छः नंबर प्रश्न आप स्क्रीन पे देख सकते हो। छः नंबर प्रश्न है हाँ कि एक गतिमान आवेश, एक गतिमान आवेश आवेशित कण उत्पन्न करता है। जो एक गतिमान आवेशित कण होता है वो क्या उत्पन्न करता है, केवल विद्युत क्षेत्र या केवल चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय और विद्युत क्षेत्र दोनों या इनमें से कोई नहीं। ये हम लोग का प्रश्न संख्या छः है। तो देखो जो एक गतिमान आवेशित कण होता है वो चुंबकीय क्षेत्र के साथ साथ विद्युत क्षेत्र भी उत्पन्न करता है। तो ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, सी वाला। क्लियर। चलो उसके बाद छः के बाद सात नंबर प्रश्न हम लोग देख लेते हैं और फिर ये उपखंड क के प्रश्न समाप्त हो जाएंगे यानी फिजिक्स वाले, और उसके बाद हम उपखंड ख पे चलेंगे। चलो देख लेते हैं। देखो निम्न में से कौन सी एक परत पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है। ओके, जो पराबैंगनी किरणें होती हैं जानते हो कि हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी हानिकारक होती हैं, जो सूर्य के प्रकाश में ही अवेलेबल होती हैं, लेकिन उनको पृथ्वी तक आने में कौन परत रोकती है, यही हमें क्वेश्चन पूछा गया है। हाइड्रोजन परत रोकती है या ऑक्सीजन परत रोकती है या क्लोरीन परत रोकती है या फिर ओजोन परत रोकती है। सही ऑप्शन है ओजोन परत। और आप जानते हो कि भाई आजकल प्रदूषण के कारण ओजोन परत काफ़ी इसको नुकसान पहुंच रहा है, तो फ्यूचर में यही स्कोप है कि आगे चलकर जो ये अल्ट्रावायलेट किरणें हैं काफ़ी मात्रा में पृथ्वी पहुंचेंगी और इसके कारण काफ़ी स्किन से संबंधित रोग होंगे जो व्यक्ति हैं उनको, ठीक है, व्यक्ति को ही नहीं सबको स्किन से संबंधित इन फ्यूचर, जैसे स्किन का कैंसर या बहुत सारी चीज़ें फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। ठीक, चलो ये हम लोग का सात प्रश्न हो गया। अब चलो हम लोग आठवां प्रश्न देख लेते हैं जो उपखंड ख के अंतर्गत आएगा और ये केमिस्ट्री से संबंधित होगा, देख लेते हैं। चलो देखो यहाँ पे ये प्रश्न क्या है कि श्याम श्वेत फोटोग्राफी में प्रयुक्त होती है। ओके, जो श्याम श्वेत फोटोग्राफी है इसमें क्या प्रयुक्त होता है, एफ ई एस ओ फोर, ठीक है, ए जी सी एल या सी एस सी ओ थ्री या P B N O three, ठीक है। आ, सही ऑप्शन होगा इसका बी वाला, ठीक है, ए जी ए जी सी एल, जो ए जी मीन्स वही चांदी, ठीक है, सिल्वर, और सी एल मीन्स वही क्लोराइड, यानी सिल्वर क्लोराइड हम लोग का यूज होता है। ये हम लोग का आठवें प्रश्न का सही ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, चलो श्याम श्वेत फोटोग्राफी में प्रयुक्त होता है, सीधे आप लोग याद रखिएगा ए जी सी एल। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न नौ नंबर है, ये हम लोग हम लोग को एक दिया है, पूछ रहा है कि का प्रक्रियात्मक समूह निम्नलिखित में से कौन है। ओके, इसका हमें प्रक्रियात्मक समूह कहने का मतलब कि ये किसका प्रक्रियात्मक समूह, किसका सूत्र है।
कीटोन का है, कार्बोक्सिलिक अम्ल का है, एल्कोहल का है, एल्डिहाइड का है। तो देखो आ, ये हम लोग का सबसे पहले ये हम लोग कार्बोक्सिलिक अम्ल, एल्डिहाइड, अल्कोहल और कीटोन सबका हम लोग देख लेते हैं कि कर एल्कोहल का आप सब लोग जानते हैं ओ एच होता है, ये सिंपल सा, ठीक है। एल्डिहाइड का क्या होता है, सी एच ओ होता है, ठीक है। अब देखो सी एच ओ में हम लोग का इसी को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे ये हम लोग का हो गया कार्बन, उसके बाद सिंगल बांड के साथ इसमें एल्किल ग्रुप जुड़ा होता है और साथ में यहाँ हाइड्रोजन और दो बांड के साथ ऑक्सीजन, यानी एक तरह से बोले तो ये वाला जो है ना इसी का एल्डिहाइड का ही है, ये डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप सब लोग जानते हो कि ये कार्बोक्सिलिक अम्ल का और कीटोन का क्या होता है, तो ये मैं आप पे छोड़ता हूँ कि इसका आप बताना कमेंट बॉक्स में, आ, नहीं आपको मालूम है तो आप इसको याद भी कर लेना अपनी बुक से देखकर। चलो अगला हम लोग प्रश्न देखते हैं, हाँ नौ के बाद दस नंबर इनको देखते हैं। आ, लेकिन यार इसको करा दूँ ही क्या, <laughs> चलो करा ही देता हूँ, नहीं तो फिर आप कई मतलब आ, मुझे संतुष्टि नहीं मिलेगी। देखो कीटोन का क्या होता है, कीटोन में सिंपल सा वही कार्बन होता है, इसके साथ आ, मतलब आ, डबल बांड के साथ ऑक्सीजन जुड़ा होता है और इसमें दो आपके एल्किल समूह जुड़े होते हैं। तो ये होता है आप लोग का कीटोन का। और कार्बोक्सिलिक अम्ल का क्या होता है, सिंपल सा, जिससे कार्बन है तो एक हाइड्रोजन जुड़ा होता है इसके साथ और एक आ, मतलब डबल बांड के साथ आप लोग का ओ एच जुड़ा होता है और इधर एल्किल ग्रुप जुड़ा होता है। तो ये सबका हो गया, आप सबका याद कर लेना, ठीक। चलो अगला देखते हैं हम लोग, पेयजल को जीवाणु रहित करने में उपयोग किया जाता है। जो पेयजल होता है यानी पीनो पीने योग्य जल, उसको जीवाणु रहित करने के लिए क्या उपयोग किया जाता है, एन ए सी एल या N A O H, N A C L यानी वही सोडियम क्लोराइड, एन ए ओ एच यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड, या C A O C L two यानी कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन हो जाएगा कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, इसका उपयोग किया जाता है C A O C L two, ठीक है। इसके अलावा जो पेयजल होते हैं यानी पीने योग्य जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए पोटेशियम परमैंगनेट का भी उपयोग किया जाता है, लेकिन ऑप्शन के अनुसार ये सही है, ठीक है। के एम एन ओ फोर आपने आ, सुना होगा, ठीक है। लेकिन चलो इसको अभी यहीं, इसको यहीं मतलब ऑप्शन के अनुसार तो यही सही है, तो इसको ही हम लोग देख लेते हैं, ठीक। चलो अगला प्रश्न ग्यारह नंबर हम लोग आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे। हाँ एक मिनट थोड़ा मैं ब्रेक ले लूँ, पानी पी लूँ, उसके बाद आगे। ओके हाँ चलो हाँ आगे हम इसको सॉल्व करते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन को। क्वेश्चन है कि कोई धातु ऑक्सीजन के साथ, ये क्या है कि कोई धातु है ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करता है। यह यौगिक जल में विलय है। यह यौगिक क्या है, जल में विलय है। आगे देखते हैं इधर क्या पूछा गया है। आ, यह तत्व हो सकता है। ओके चलो यहाँ पे देखो, एक मिनट थोड़ा मैं इसको मोड़ लेता हूँ। हमें क्या बोल रहा है प्रश्न पे इधर मैं ध्यान देता हूँ।
कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करती है, ओके, कोई धातु है, ठीक है, जो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करती है और अभिक्रिया कर यहाँ एक उच्च गलनांक वाला यौगिक बनाती है और यह जो यौगिक बनता है यहाँ पे वह जल में विलय होता है। तो देखो लोहा का तो यौगिक बनेगा तो वो जल में विलय होगा ही नहीं, तो ये ऑप्शन हम लोग एलिमिनेट करते हैं। सिलिकॉन का भी बनेगा तो वो नहीं हो सकता है। बाकी कार्बन का, अब कार्बन का किस फॉर्म में हो रहा है ये तो हम लोग मतलब पता नहीं है, तो इन दोनों ऑप्शन में से कोई होगा। तो देखते हैं हम बारी बारी से। देखो कार्बन अगर यहाँ अभिक्रिया करता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा, तो यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड ये तो चूँकि मतलब उच्च गलनांक वाला नहीं होता, ये तो नॉर्मल है, ये तो हो ही नहीं सकता। तो कैल्शियम इसका मतलब ऑप्शन सही होगा, यानी कैल्शियम ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर कर क्या बनाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड, यानी बिना बुझा हुआ चूना बनाएगा, ठीक है। और फिर यह यह चूँकि इसको हम लोग पानी में मिलाएंगे तो ये जल में विलय होता है, ठीक है। आ, ये ऑप्शन बिल्कुल राइट है, ये कैल्शियम, ठीक। चलो अगला हम लोग प्रश्न देख लेते हैं भाई। अगला, इसके बाद हम लोग ये बारह नंबर देख लेते हैं। बारह नंबर क्या है कि एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम है, मेथेनोइक अम्ल, फॉर्मेल्डिहाइड, एथेनोइक अम्ल या फिर एसिटिक अम्ल ही। हम लोग क्या एसिटिक अम्ल सबसे पहले तो क्या होता है C H three C double O H, आप सब लोग जानते हो इसका फार्मूला, ठीक है। तो इसका हमें बो, बोल रहा है कि इसका आईयूपीएसी नाम क्या होगा, क्वेश्चन नंबर बारह का, ठीक है। देखो हम लोग इसको साधारण नाम जो C H three C double O H होता है इसको हम लोग एसिटिक अम्ल ही ऐसे पढ़ते हैं इसको, ठीक है। लेकिन इसका जो आईयूपीएसी नाम होता है वो एथेनोइक अम्ल होता है या एथेनोइक एसिड होता है। ये सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह के लिए, ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर तेरह है कि नियान है। नियान भाई सब लोग जानते हो एक अक्रिय गैस है, ठीक है, ना कि धातु है उपधातु ये नहीं, एक अक्रिय गैस है, ठीक। चलो अगला प्रश्न आप लोग देख सकते हो। इसके बाद हम लोग उपखंड गाँव में आ जाते हैं, नीचे आप लोग देख सकते हो। आ, इसको देखते हैं, इसमें आप, आप लोग के बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान से संबंधित प्रश्न होंगे, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं एक एक प्रश्न को। रुको थोड़ा मैं दूसरी पेन ले लेता हूँ यार, अरे चल क्यों नहीं रही है, चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं। यह प्रश्न क्या है आप लोग देख सकते हो कि पंद्रह नंबर, निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है, वर्तिका, अंडाशय, बीजांड या पुंकेसर। तो देखो जो क्वेश्चन नंबर पंद्रह इसका सही ऑप्शन है अंडाशय। जी हाँ मैं दोस्तों, देखो ये वर्तिका और पुंकेसर ये तो पहले ही झड़कर नीचे गिर जाते हैं और ये अंडाशय जो होता है ये यही बड़ा होकर फल में बदलता है और इसके अंदर बीजांड होता है, ठीक है। तो ये निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदलता है, तो अंडाशय, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक। चलो अगला हम लोग प्रश्न देख लेते हैं। अगला हम लोग का प्रश्न है पंद्रह के बाद सोलह नंबर आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। क्या है कि मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है। ओके, जो मनुष्य में वृक्क है वो क्या है कि एक तंत्र का भाग है। जैसे हम लोग के हाँ, मतलब बॉडी में कई सारे तंत्र है भाई, तो उसी में एक वृक्क है, तो वह किस किसके लिए फेमस है एक तरह से पूछ रहा है।
किससे संबंधित है, पोषण से संबंधित है, उत्सर्जन से, परिवहन से या फिर श्वसन से। ये क्वेश्चन नंबर हम लोग का सोलह है। सही ऑप्शन है भाई उत्सर्जन से, ठीक है। ये वृक्क जो है एक तरह से वृक्क यानी वही किडनी एक तरह से हम लोग बोल सकते हैं, तो वो उत्सर्जन से संबंधित है। ये बी वाला ऑप्शन आप लोग का सही हो जाएगा, ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर सोलह भी हो गया। इधर हम लोग क्वेश्चन नंबर सत्रह पे आ जाते हैं। ये क्वेश्चन नंबर सत्रह की एक द्विसंकर का दर्श प्रारूप होता है। ओके, एक द्विसंकर का दर्श प्रारूप, ये जब मैंने मेंडल का नियम पढ़ाया था तो आपको उसमें ये बताया था एकदम अच्छे से। यहाँ बाकी यहाँ तो आपको याद ही करना पड़ेगा, इसका एकदम ऑथेंटिक तरीका जानते हुए कैसे क्या होता है, कैसे निकाला जाता है। तो मेंडल का नियम वाली जो मेरी वीडियो है उसमें मैंने तीनों मेंडल का नियम बताया था, तो उसको देखना पड़ेगा। तो वो होता है नौ संबंधे तीन संबंधे तीन संबंधे एक। ये डी वाला ऑप्शन आपका सीधे राइट हो जाएगा, बाकी ये सब गलत हो जाएंगे। ये कैसे आता है, ये मेंडल का नियम आप देखोगे, अच्छे से पढ़ोगे तभी आपको ये पता चलेगा। यहाँ नहीं तो आप केवल याद करना चाहते हैं तो इसको कर सकते हो, ठीक। अगला अगला हम लोग का अट्ठारह नंबर प्रश्न कि मानव में गुणसूत्रों की संख्या होती है। भाई मानव में गुणसूत्रों की संख्या तेईस जोड़ी हम सब पढ़ते हैं, ये ऑप्शन सही गलत हो जाओगे भाई। तेईस यहाँ पे आगे जोड़ी नहीं लिखा है, ठीक है, तेईस जोड़ी यानी छियालीस होता है गुणसूत्र, ठीक है। आगे ये जोड़ी जोड़ी लिखा रहे तब ये सही होगा, और जोड़ी आगे नहीं लिखा है तो ये सही होगा ऑप्शन। तो ऐसे प्रश्नों को आप लोग ध्यान से थोड़ा देना, ऐसे तो ये गलतियाँ हो जाती है। आप ऐसे वो एम आर भरने के बाद तब आपको पता चलेगा अरे यार मैंने तो ये गलती भर भर दिया। तो <laughs> एक बार भरने के बाद ओ एम आर फिर कोई सोल्यूशन नहीं है आपका कि कॉपी नहीं कि कट कर कर फिर लिख दोगे, वो आपका वही आपका फिर गलत हो गया वो क्वेश्चन, एक बार आपने ओ एम आर पे भर दिया तो, ठीक। तो ध्यान से थोड़ा ऑप्शन भी पढ़ना। चलो ये अठारह के बाद उन्नीस नंबर प्रश्न देख लेते हैं कि मेंडल के अनुसार मटर के बौने पौधे का जीन होता है। ओके, मेंडल के हाँ अनुसार जो बौने पौधे होते हैं उनका जीन प्रारूप क्या होता है। हमने बताया था कि जो मेंडल के अनुसार मटर के जो बौने पौधे होते हैं उनका जीन जो प्रारूप होता है वो स्मॉल टी स्मॉल टी और जो लंबे पौधे होते हैं उनका कैपिटल टी कैपिटल टी होता है, ठीक है। और एक प्रकार हम और देखे थे कैपिटल टी स्मॉल टी, इसका मतलब ये होता है, इसका भी मतलब होता है लंबे पौधे, लेकिन लंबे पौधे के साथ साथ इसमें बौने पौधे का भी गुण छुपा हुआ है। ये सब हमने मेंडल के नियम में पढ़ा था अच्छे से डिटेल में। तो यहाँ ये जानिए ये सही हो जाएगा ऑप्शन। मेंडल के अनुसार मटर के बौने पौधे का जीन प्रारूप तो वो स्मॉल टी स्मॉल टी होता है। फर्स्ट ऑप्शन आपका सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर उन्नीस के लिए। क्वेश्चन नंबर बीस क्या है कि पुष्प के कुल कितने भाग होते हैं। ओके, हमें बताना है कि जो पुष्प होता है उसके कुल कितने भाग होते हैं, तीन, चार, दो या पाँच। तो भाई सिंपल पुष्प के हम लोग के चार पार्ट होते हैं। अभी हमने यहाँ पे देखा, यहाँ पे हमने देखा ना ये वर्तिका, पुंकेसर, बीजांड, अंडाशय, तो ये पुष्प के हम लोग के चार पार्ट होते हैं, चार भाग होते हैं एक तरह से बोल सकते हैं। तो ये हम लोग के रहे बीस हम लोग के क्या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिनका आंसर आपको ओ एम आर शीट पे भरना होगा, ठीक है। आ, उसके बाद आप लोग का आ जाता है खंड ब, जिसमें अब आप लोग का पचास मार्क का सब्जेक्टिव प्रश्न होगा। और ये खंड ब भी तीन उपखंडों यानी उपखंड क, ख और ग में बटा होगा। क में वही आप लोग के फिजिक्स वाले से, और ख में आप लोग का केमिस्ट्री वाले से, और ग में आप लोग के बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान से संबंधित प्रश्न होगा। ठीक है, तो ये जो आगे के प्रश्न हैं, चलो इनको मैं दिखा देता हूँ कैसे कैसे प्रश्न पूछा गया है। बाकी आगे के क्वेश्चन को हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करना कंटिन्यू करेंगे। बाकी मैं आपको देखो यहाँ पे कैसे क्वेश्चन पूछा है, जैसे उपखंड क में आप लोग देख सकते हो यहाँ दूरदृष्टि दोष से प्रश्न पूछा हुआ है। यहाँ पे ये किन कारणों से होता है, इसका निवारण क्या है, ये सब उसका किरण आरेख बनाना है। यहाँ पे देख सकते हो ये फर्स्ट प्रश्न पूछा हुआ है। अगर इधर मैं दिखाऊं तो इधर आप लोग देख सकते हो दिए गए परिपथ में ज्ञात कीजिए, एक परिपथ दिया है, इसमें ये चार्ट दिया है कि इसके बीच मध्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए, धारा ज्ञात कीजिए, बी के बीच विभवांतर और तीन ओम के प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर, ये प्रश्न है। यहाँ पे श्वेत प्रकाश का प्रिज्म द्वारा वर्ण विक्षेपण को समझाना है ये चित्र सहित। उसके बाद ओम का नियम से यहाँ प्रश्न पूछा है। उसके बाद यहाँ देख सकते हो विद्युत मोटर से संबंधित प्रश्न पूछा है छः मार्क में। तो ये आप लोग के फिजिक्स में कुछ इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। इन सभी प्रश्नों को हम लोग एक एक कर सॉल्व करेंगे। और यहाँ देख सकते हो उपखंड जो ख है, इसमें देखो आप लोग का ये I P S C naming से, अब इसमें आपको केमिस्ट्री से आ गया तो इसमें आपका I P S C naming से यहाँ रिलेटेड प्रश्न पूछा हुआ है। उसके बाद यहाँ देखो, यहाँ आपका आ, ये विरंजक चूर्ण का हमें रासायनिक नाम और अणुसूत्र तथा उपयोग बताना है। उसके अलावा ये कुछ समीकरण दी हुई है, इनको संतुलित करना है। आ, बाकी उसके बाद यहाँ अथवा भी है, इसके जगह पे इसको कीजिए, सातवें वाले प्रश्न में इसको कीजिए या इसको कीजिए, जिसमें टिप्पणी लिखना है कि निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, आप लोग देख सकते हो। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी के सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसको भी सॉल्व करेंगे। ये आप लोग का उपखंड जो ग होगा, इसमें आप लोग को बायोलॉजी से संबंधित प्रश्न होगा। इसमें आप लोग देख सकते हो, आप यहाँ पे धमनी और शिरा में अंतर पूछा है, पल्मोनरी शिरा में किस प्रकार का रक्त बहता है, ये हमें पूछ रहा है प्रश्न। उसके बाद यहाँ पे हाँ, नौ प्रश्न पूछा है कि निम्न पर टिप्पणी लिखिए, मानव गुणसूत्र परिवार नियोजन क ख दे दिया है, इसका मतलब ये दो मार्क का, ये दो मार्क का, चार मार्क इस क्वेश्चन का। समजात और समरूप अंगों को उदाहरण देकर हमें समझाना है। और यह प्रजनन क्या है, नामांकित चित्र की सहायता से नर तथा मादा मानव जनन तंत्र का हमें वर्णन करना है एकदम। उसके अलावा यहाँ अथवा में इसका दिया है प्रश्न कि मनुष्य के हृदय का आंतरिक संरचना एवं कार्यविधि का सचित्र वर्णन करें। तो इस प्रकार ये पूरा का पूरा प्रश्न पूछा हुआ है। इधर जो पचास मार्क के प्रश्न है जिनका आंसर आपको कॉपी में लिखना होगा। तो चूंकि इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में यहाँ से सॉल्व करना प्रारंभ करेंगे, सॉरी हाँ यहाँ से हम लोग सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। बाकी तब तक इन प्रश्नों को आप क्लियर कीजिए जो ये ऑब्जेक्टिव वाले हैं। और आगे जब मैं कंटिन्यू करूंगा तो इनका लिंक जो है आ, मतलब आगे जो सॉल्व करूंगा तो इनका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप आसानी से जाकर जिससे देख सकोगे। ठीक है, बाकी अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।